उन कई सारी शक्तियों के साथ तालमेल में कैसे रहा जाए, जो हमें वो बनाती हैं, जो हम हैं। अगर आप जागरुख हैं, तो अचानक आपके अंदर जीवंतिता की एक किरन जागेगी, और अगर आप गहरी नींद में भी हों, तो भी जाग जाएंगे। आपके साथ ये होना चाहिए, इसका मतलब है आप उसके साथ तालमेल में हैं, तो मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि फिर शरीर एक अलग तरह से बरताव करता है, उस समय अगर आप बैठकर वो प्रक्रिया करें। आपका सिस्टम, मनुश्य का सिस्टम एक विशेश तरीके से व्यवार करता है, ये एक संभावना है, तो एक जागरुकता रही है इस संभावना का इस्तिमाल करने की, आपका जीवन उन कई चीजों का परिणाम है, जिने हम ब्रह्मान कहते हैं, या जिने हम अस्तित्व कहते हैं, तो हम इस जबरदस घटना का परिणाम हैं, जिसे हम स्रिष्टी कहते हैं, हम अपने आप में एक अलग जीवन नहीं हैं, तो जब आप तालमेल में होंगे, तो कुछ चीजें होंगी, हमारे अमेरिका के टेनेसी में स्थित आश्रम में ऐसे जिंगूर पाए जाते हैं, जो 17 सालों में सिर्फ एक बार जागते हैं, क्या आपने ऐसा कुछ देखा है, वो समझ जाते हैं कि 17 साल हो गए और वो जाग जाते हैं, फिर वो बच्चे पैदा करते हैं और सो जाते हैं, वो समझ जाते हैं कि 17 साल हो गए, वो भी बिना किसी अलाम बेल के तो ये कैसे होता है, मैं कह रहा हूँ कि वो प्रकृती के साथ तालमेल में है हमने प्रकृती के साथ तालमेल खो दिया है और हमें लगता है कि यही हमारी प्रकृती है नई, कई सारी बीमारियां और समस्याएं जिनका मनुश्या अनुभव कर रहे हैं वो बस इसलिए हैं क्योंकि हमने वो जागरुक तक हो दी है कि उन कई सारी शक्तियों के साथ तालमेल में कैसे रहा जाए जो हमें वो बनाती हैं, जो हम हैं तो योग वो तालमेल लाने के लिए है, ताकि आप जीवन के साथ लै में होँ. अगर आप जीवन के साथ लै में होंगे, तो आप भी सुभे तीन बजे के थोड़ा बात जागेंगे. अगर आप जागरुख हैं, तो अचानक आपके अंदर जीवन्तिता की एक किरन जागेगी और अगर आप गहरी नीद में भी हो, तो भी जाग जाएंगे आपके साथ ये होना चाहिए, इसका मतलब है, आप उसके साथ तालमेल में हैं, आप जीवन के तालमेल में हैं जिस तरह से धर्ती घूम रही हैं, और जो भी हो रहा है, उस वज़े से एक बहुत बुन्यादी बदलाव आता है, सुभए तीन बीस से सुभए तीन चालीस के बीच, इसे ब्रह्म महूरत कहते हैं ऐसा बस 33 डिगरी लाटिटूड तक ही होता है तो मुझे क्या करना चाहिए, क्या मुझे ध्यान करना चाहिए या क्रिया इस से फर्क नहीं पड़ता, कि आप क्या करते हैं, आपको वो प्रक्रिया करनी चाहिए जिसकी आपको दीक्षा दी गई है क्योंकि दीक्षा का मतलब है, आपको कोई अभ्यास बस सिखाया ही नहीं गया है, आपके सिस्टम में उसे उतार दिया गया है, उसे आपके सिस्टम में बिठा दिया गया है, तो वो जो भी हो, अगर आप में एक जीवित बीज है, और आप ब्रह्म महुरत पर जागें, और वो अभ्यास करें, तो इससे सबसे ज्यादा फाइदा होता है, क्योंकि तब धर्ती के बरताव का आपके सिस्टम पर वैसा ही असर होता है, अगर आप एक विशेश तरह से जागरुख हो जाएं, आपके अंदर एक खास तरह की जागरुखता आ जाएं, तो आप बस जान जाएंगे, कि वो समय कब है, अगर आप सही समय पर सोने जाएंगे, तो आपको घड़ी देखने की जरूरत नहीं होगी, आप हमेशा जान जाएंगे कि तीन चालीस बज़े हैं, क्योंकि फिर शरीर एक अलग तरह से बरताव करता है, उस समय अगर आप बैठकर वो प्रक्रिया करें, जिसकी आपको दीक्षा मिली है, वो नहीं जो आपने किताबों से पढ़ी है, तो सबसे ज्यादा फाइदा होगा, उस समय बीच को अंकुरत होने के लिए जरूरी मदद मिल जाएगी, या वो अन्य समय के मुकाबले, ज्यादा तेजी से विक्सित होगा, ये सिर्फ दीक्षित लोगों के ही लिए है, अगर आप दीक्षित नहीं हैं, आप किताब योगी हैं, तो तीन चालीस, छे चालीस, साच चालीस, इस से कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, ऐसे लोगों के लिए संध्या काल ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, संध्या मतलब सूरज के उगने से 20 मिनिट पहले से 20 मिनिट बात तक, या सूरज डूबने से 20 मिनिट पहले से 20 मिनिट बात तक दोपहर और आधी रात के लिए भी यही सच है लेकिन उनकी प्रकृती अलग है तो ये दो संध्याएं उनके लिए बहतर हैं जो दीक्षित नहीं है 43 उनके लिए अच्छा है जिन्हें शक्तिशाली दीक्षा मिली है